Namaskar Dosto Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विवेक कुमार। मेरे पास है यहाँ पर सैमसंग के दो डिवाइस और एक है यहाँ पर M12, दूसरा है A12। और हम देखेंगे यहाँ पर क्या डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में कंपनी ने आपको दिया है और प्राइस का इतना डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में क्यों है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन के डिज़ाइन से। और डिज़ाइन में सबसे पहले बैक आपको दिख ही रहा होगा, यहाँ पर कोई डिफरेंस दोनों ही फ़ोन के बैक में बिल्कुल भी नहीं है। एक परसेंट भी डिफरेंस दोनों ही फ़ोन के बैक साइड पर नहीं है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं थिकनेस की। A12 की थिकनेस है eight point nine M M, वहीं M12 की जो थिकनेस है वो है nine point seven M M, यानी थोड़ा सा यहाँ पर थिकनेस ज़्यादा है M12 की। साथ ही दोनों ही फ़ोन के राइट साइड में आपको पावर की और उसके जस्ट ऊपर वॉल्यूम की है। दोनों ही फ़ोन का फिंगरप्रिंट आपको पावर की में ही देखने के लिए मिल जाता है। टॉप साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको सेम नॉइज़ कैंसिलेशन माइक दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए मिल जाएगा और वहाँ पर भी कोई डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में नहीं है। बात करें अगर लेफ्ट साइड की तो यहाँ पर आपको मिल जाता है दोनों ही फ़ोन का सिम ट्रे, जहाँ पर ट्रिपल स्लॉट सपोर्ट करता है। और बॉटम पर आपको मिल जाता है दोनों फ़ोन का स्पीकर, उसके बराबर में है चार्जिंग जैक, फिर माइक और ईयरफोन जैक। तो टोटली डिजाइन में कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। और ये है दोनों ही फ़ोन का बैक साइड। यहाँ पर आपको भी, यहाँ पर भी, सॉरी, यहाँ पर भी एक परसेंट भी डिफरेंस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। सेम प्लास्टिक की बॉडी यहाँ पर यूनी बॉडी आपको देखने के लिए मिल जाती है सैमसंग गैलेक्सी A12 और M12 में। सैमसंग की ब्रांडिंग आपको मिल जाएगी और क्वाड कैमरा सेटअप भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है। अब यहाँ पर फ़ोन को कर लेते हैं दोनों को बूट और फिर देखेंगे इंटरनल क्या डिफरेंस आपको यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए मिलता है, क्योंकि डिज़ाइन में तो कोई डिफरेंस यहाँ पर एक परसेंट भी दोनों ही फ़ोन में नहीं है। हाँ, थिकनेस ज़रूर ज़्यादा थी M12 की, और वो भी इसलिए क्योंकि वहाँ पर बैटरी आपको ज़्यादा मिल रही है A12 से। अब देखते हैं इंटरनल हार्डवेयर में क्या डिफरेंस आपको दोनों ही फ़ोन में मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर हो चुके हैं दोनों ही फ़ोन बूट और बात करें डिस्प्ले की, दोनों ही फ़ोन में 6.5 इंच की H D plus I P S display आपको मिल जाती है। डिफरेंस ये है सैमसंग गैलेक्सी M12 में जो डिस्प्ले हुआ है 19 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आने वाली, जो कि A12 में 16 सपोर्ट करती है। साथ ही दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाती है इन्फिनिटी we display, तो वहाँ पर भी कोई डिफरेंस नहीं है। साथ ही ये है यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का क्विक पैनल और काफ़ी सारे फीचर्स आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर भी कोई फीचर्स में डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में आपको नहीं मिलेगा। WiFi, Bluetooth, mobile hotspot, rotate screen, flight mode, torch, mobile data, hotspot दोनों ही फ़ोन में है। ब्लू लाइट फिल्टर का एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है A12 में, लेकिन M12 में आपको आई कंफर्ट के नाम से वो फीचर्स मिल जाता है। तो यानी कि डिफरेंस कुछ नहीं है यहाँ पर। नियर बाई शेयर का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल रहा है और ये M12 में नहीं है। लोकेशन दोनों ही फ़ोन में है। Do not disturb भी दोनों ही फ़ोन में आपको मिल रहा है। सिंक का ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में आपको दिया हुआ है और साथ ही स्मार्ट व्यू का ऑप्शन भी दोनों ही फ़ोन में है। ये सिंक आप देख पा रहे होंगे। और इसी के साथ यहाँ पर अल्ट्रा डेटा सेविंग मोड का ऑप्शन आपको M12 में देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो एक फीचर ऐसा मिला जो कि आपको M12 में नहीं मिल रहा है। साथ ही क्विक शेयर यहाँ पर आपको दिया हुआ है, डार्क मोड है, फोकस मोड है और डॉल्बी एटमॉस भी दोनों ही फ़ोन में है। तो फीचर्स यहाँ पर सारे हैं दोनों ही फ़ोन में, कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है।
अब बात करते हैं हार्डवेयर की। तो देखिए ये है यहाँ पर दोनों ही फ़ोन आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले M12 और ये है A12 और यहाँ पर इसके मॉडल नंबर सब कुछ लिखा हुआ है। अब बात करते हैं इनके यूआई और प्रोसेसर की, तो उसके लिए चलते हैं दोनों ही फ़ोन के सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन वाले कॉलम में और देखते हैं यहाँ पर क्या यूआई और प्रोसेसर आपको दिया हुआ है। तो देखिए M12 में आपको मिलता है वन you का लेटेस्ट वर्जन 3.1, वहीं A12 में है 2.5 और ये दोनों ही फ़ोन इनबॉक्स में आपके साथ लाते हैं और साथ ही एंड्रॉयड 11 के साथ आता है M12, जबकि A12 आता है एंड्रॉयड 10 के साथ में। प्रोसेसर की अगर बात करें तो M12 में आपको मिलता है एक्सिनोस का eight five zero octa core processor, eight nanometer पर ये वर्क करता है। साथ ही माली जी फिफ्टी टू है यहाँ पर जी पी यू। वहीं A12 की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है हीलियो का P thirty five octa core processor, ये वर्क करता है ट्वेल्व नैनोमीटर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर और यहाँ पर जी पी यू आपको मिलता है power V R G E eight three two zero. साथ ही दोनों ही फ़ोन फोर सिक्सटी फोर के वेरिएंट में आते हैं। A twelve four one twenty eight के दूसरे वेरिएंट में आता है, जबकि M twelve six one twenty eight के दूसरे वेरिएंट में आता है। साथ ही बैटरी की अगर बात करें वहाँ पर, तो वहाँ भी M twelve A twelve से ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि M12 में आपको मिलती है बैटरी छः हज़ार एम एच की, वहीं A12 में बैटरी है पाँच हज़ार एम एच की। तो ऑब्वियसली बात है बैटरी ज़्यादा है तो बैकअप भी ज़्यादा होगा और इसीलिए थोड़ी सी थिकनेस ज़्यादा है। और ये है यूआई का डिफरेंस। और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर 19 हर्ट्ज और 16 हर्ट्ज डिस्प्ले आप देख रहे हो। स्क्रॉलिंग करने में जो स्मूथनेस M12 में आ रही है वो A12 में नहीं है, काफ़ी स्मूथ वर्क कर रही है M12 की डिस्प्ले। और फीचर्स यहाँ पर चेक कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन में यूआई के कितने डिफरेंस यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आपको मिलता है। तो पहले about phone section, user manual, software update, accessibility, general management दोनों ही फ़ोन का, ऐप एप्लीकेशन, डिवाइस केयर और बैटरी। यहाँ पर 3.1 में डिवाइस केयर के साथ बैटरी का ऑप्शन भी जोड़ दिया गया है। और ये है यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप स्टोरेज सिक्सटी फोर जी वेरिएंट है दोनों ही फ़ोन में, सिक्सटीन जी बी उसमें से भरा हुआ है। साथ ही रैम भी फोर में से लगभग वन पॉइंट टू और वन पॉइंट फाइव यहाँ पर भरी हुई है। साथ ही ये है एडवांस फीचर्स और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अबाउट एंड्रॉयड ऑटो ये वन you आई थ्री पॉइंट वन का फीचर्स है जो कि ए ट्वेल्व में नहीं है। बाकी साइड की दोनों ही फ़ोन में है। स्मार्ट पॉपअप व्यू आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा एम ट्वेल्व में। स्क्रीन शॉट का ऑप्शन यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। डायरेक्ट शेयर का ऑप्शन और डायरेक्ट शेयर का ऑप्शन भी आपको एम ट्वेल्व में नहीं मिलेगा। रिड्यूस एनिमेशन और यहाँ पर रिड्यूस की जगह आपका जो एनिमेशन है वो रिमूव का ऑप्शन है। और साथ ही यहाँ पर मोशन एंड जेस्चर दोनों ही फ़ोन में है। और lift to wake, double tap to wake और double tap to turn off screen और टर्न ऑन स्क्रीन दोनों ही आपको मिलते हैं एम ट्वेल्व में। ये जो फीचर्स हैं ये वन you आई थ्री पॉइंट वन के फीचर्स हैं और क्योंकि ए ट्वेल्व में वन you आई थ्री पॉइंट वन नहीं है इसलिए यहाँ पर आपको ये फीचर्स नहीं मिलेंगे।
और स्वाइप टू कॉल और सेंड मैसेज, ये फीचर्स यहाँ पर ए ट्वेल्व में है और सैमसंग का काफ़ी अच्छा फीचर्स है। और एम ट्वेल्व में मेरे को यहाँ पर नहीं दिख रहा। अभी एम ट्वेल्व में कॉल करके चेक करना पड़ेगा क्या स्वाइप टू कॉल और मैसेज वर्क करता है या नहीं करता। बाकी दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर आपको मिल जाता है गेम लॉन्चर, डुअल मैसेंजर। तो फीचर्स में भी कोई ख़ास डिफरेंस यहाँ पर मेरे को दोनों ही फ़ोन में नहीं दिख रहा है। अब बात कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन की सिक्योरिटी की। तो सिक्योरिटी के लिए दोनों ही फ़ोन में फेस लॉक और उसके साथ फिंगरप्रिंट लॉक दिया हुआ है। अब यहाँ पर एनरोल कर लेते हैं अपना फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक, फिर देखेंगे परफॉर्मेंस किस फ़ोन की ज़्यादा अच्छी आपको देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर एनरोल कर लिया दोनों ही फ़ोन में फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक। अब चेक कर लेते हैं यहाँ पर परफॉर्मेंस किस फ़ोन की ज़्यादा अच्छी है। तो पहले बात कर लेते हैं फिंगरप्रिंट की, और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दोनों ही फ़ोन का फिंगरप्रिंट काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, लेकिन ए ट्वेल्व का फिंगरप्रिंट एम ट्वेल्व के मुकाबले बहुत हल्का सा स्लो है। इतना स्लो नहीं है, लेकिन आप देख पा रहे होंगे पहले एम ट्वेल्व अनलॉक हो रहा है। अब फेस लॉक की बात, और फेस लॉक में भी यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ए ट्वेल्व थोड़ा सा स्लो था। एक और देखते हैं, इस बार भी ए ट्वेल्व स्लो था। और एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पर, तो इस बार भी ए ट्वेल्व स्लो था, यानी कि फिंगरप्रिंट हो या फेस लॉक, ए ट्वेल्व बहुत हल्का सा यहाँ पर स्लो है एम ट्वेल्व से फिंगरप्रिंट में भी और फेस लॉक में भी। तो अभी तक हमने देखा यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का डिज़ाइन जो कि बिल्कुल सिमिलर है, कोई डिफरेंस दोनों ही फ़ोन के डिज़ाइन में आपको नहीं मिल रहा, एक परसेंट भी डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस बस इतना है कि एम ट्वेल्व में छः हज़ार एम एच बैटरी है, इसलिए उसकी थिकनेस जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है ए ट्वेल्व से। बाकी डिज़ाइन में कोई डिफरेंस दोनों ही फ़ोन की में नहीं है, ना ही कैमरा सेटअप में डिफरेंस है, ना ही फिजिकल कीज़ में डिफरेंस है, ना ही स्पीकर, माइक और चार्जिंग जैक की पोजीशन में कोई डिफरेंस दिया हुआ है। साथ ही कैमरा यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में क्वाड कैमरा सेटअप है और कैमरा भी दोनों ही फ़ोन में आपको 48 मेगापिक्सल का मेन दिया हुआ है और साथ ही यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में 5 मेगापिक्सल का macro cam sorry ultra wide camera आपको मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा। और बात करें कैमरा फीचर्स की, देखते हैं वहाँ कोई डिफरेंस है या नहीं। आप देख पा रहे होंगे ये मेन फोटो मोड दोनों ही फ़ोन का ultra wide main photo mode पर ही आपको मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाता है ऑप्शन फ्लैश का, और फ्लैश के बराबर में टाइमर है दोनों ही फ़ोन का, स्क्रीन साइज, और फिर ये है फिल्टर और फेस यानी कि ब्यूटी मोड, दोनों ही फ़ोन में सेम है। ये है दोनों ही फ़ोन का पोर्ट्रेट मोड, ए ट्वेल्व में लाइव फोकस के नाम से, लेकिन ये अपडेट हो जाएगा थ्री पॉइंट वन में, तो यहाँ पर भी पोर्ट्रेट आ जाएगा। साथ ही स्किन स्मूथनेस का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड पर मिल जाता है। ये है दोनों ही फ़ोन का वीडियो रिकॉर्डिंग मोड, यहाँ भी अल्ट्रा वाइड वर्क करता है। और साथ ही बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो वो यहाँ पर चेक कर लेते हैं। एम ट्वेल्व में फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट है थर्टी एफ पी एस पर। साथ ही ए ट्वेल्व में भी फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट आपको मिल जाता है थर्टी एफ पी एस पर। तो यहाँ भी कोई डिफरेंस नहीं है। साथ ही यहाँ पर भी वीडियो मोड पर दोनों ही फ़ोन में ब्यूटी और फिल्टर्स आपको मिल जाते हैं। साथ ही प्रो, पैनोरमा, मैक्रो और फूड मोड, ये भी दोनों ही फ़ोन में सेम है। और डेकोपिक यानी कि वही अपना फेस मास्क वगैरह, वो भी यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में दिए हुए हैं। फ्रंट कैमरा यहाँ पर एट मेगापिक्सल का है। और बात करें कि फ्रंट कैमरे फीचर्स की, तो मोर से स्टार्ट करते हैं।
और यहाँ पर जो फ्रंट कैमरे का फीचर्स काम करेगा वो करेगा डेकोपिक, बाकी और कोई ऑप्शन यहाँ पर फ्रंट पर वर्क नहीं करेगा। साथ ही है वीडियो रिकॉर्डिंग मोड, और यहाँ पर भी आपको देख पा रहे होंगे फिल्टर्स और ब्यूटी मोड दोनों ही मिल जाते हैं। और बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो फुल एचडी तक का वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट आपको यहाँ भी मिल जाता है सैमसंग गैलेक्सी A12 के फ्रंट कैमरे पर। उसके बाद है यहाँ पर मेन फोटो मोड, यहाँ पर आपको फ्लैश का ऑप्शन मिल जाएगा, ब्यूटी और फेस का ऑप्शन मिल जाएगा, साथ ही पेनोरमा की जगह वाइट सेल्फी का ऑप्शन आपको दिया हुआ है। यह है लाइव फोकस, यहाँ पर बैकग्राउंड ब्लरनेस को एडजस्ट करने का ऑप्शन जो है वो ऐड हो जाएगा। बाकी स्किन स्मूथनेस का स्मूथनेस का ऑप्शन है, फिल्टर्स नहीं है। M12 में भी फ्रंट कैमरा सेम है। और बात अगर फीचर्स की करें तो चेक कर लेते हैं यहाँ पर क्या कोई डिफरेंस आपको मिलता है या नहीं। अब देख पा रहे होंगे यहाँ पर भी वही सेम फीचर्स हैं जो कि A12 में मिलते थे। यहाँ पर भी डेको पिक का ऑप्शन है, वही वर्क करेगा। ये है वीडियो रिकॉर्डिंग मोड दोनों ही फ़ोन का, और यहाँ पर भी आपको फिल्टर्स और फेस यानी कि ब्यूटी मोड मिल जाता है। साथ ही यहाँ भी फुल एच तक का वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट आपको मिल जाता है फ्रंट कैमरे पर। और साथ ही अगला फीचर्स जो है वो है हमारा फोटो मोड, और यहाँ पर भी वाइट सेल्फी का ऑप्शन है, और यहाँ पर आपको फेस और फिल्टर्स दोनों मिल जाएंगे, फ्लैश का ऑप्शन भी आपको दिया हुआ है। यह है पोर्ट्रेट मोड, यहाँ भी वाइट सेल्फी है, बैकग्राउंड ब्लरनेस को आप एडजस्ट कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पर फिल्टर्स आपको नहीं मिलेंगे। स्किन स्मूथनेस का एक ऑप्शन आता है वो आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल अभी तक हमने देखा दोनों ही फ़ोन का डिज़ाइन, कैमरा और इंटरनल फीचर्स सेम है। डिफरेंस यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में हार्डवेयर का है। M12 में एक्सिनोस 850, जबकि सैमसंग गैलेक्सी A12 में आपको हीलियो का P thirty five octa core processor मिलता है। हालांकि मैंने दोनों फ़ोन का स्पीड टेस्ट किया तो कोई कोई खास डिफरेंस नहीं था। अब बात करते हैं प्राइस की, तो A12 दो वेरिएंट में आता है, चार चौंसठ जिसका प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे और चार एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। वहीं M12 दो वेरिएंट में आता है, चार चौंसठ जिसका प्राइस है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और छः एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस है तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे। यानी कि M12 अच्छे फीचर्स के साथ छः एक सौ अट्ठाईस में तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे का आपको मिल रहा है, जबकि A12 चार एक सौ अट्ठाईस में आपको तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा है, यानी कि पाँच सौ रुपये और कम में आपको छः एक सौ अट्ठाईस मिल जाएगा। और डिफरेंस यहाँ पर केवल ये है, मेन डिफरेंस ये है कि एम सीरीज सैमसंग की ऑनलाइन रहती है, जिसकी कॉस्टिंग शायद कंपनी को कम होती है और इसीलिए आपको सस्ते मिल जाते हैं, ताकि ये ऑनलाइन कंपनी यानी कि एम आई, रियलमी, रेडमी इनसे फाइट कर सकें। तो वहाँ के लिए M12 कंपनी ने उतारा है। और ऑफलाइन मार्केट में इसको फाइट होती है ओप्पो, वीवो से, तो वहाँ के हिसाब से A12 भी सही है। तो ये था हमारा सैमसंग गैलेक्सी M12 और A12 के बीच फुल कंपैरिजन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.